हेलो फ्रेंड्स वेल्कम बैक टू माई चैनल फ्रेंड्स आज हम लोग लपेटा व्लाउज की स्टिचिंग करेंगे अगर आपने इसकी कटिंग की वीडियो नहीं देखिए तो लिंक डिस्क्रिस्टर में है आप आहां जाके देख लेजिएगा तो चलिए सुरू करते हैं फ कि दूसरा पाट विश्टा सिलेंगे अधिक फ्रेंड्स पालट के में एक शिलाई आस्तर की साइड प्रेस शिलाई डालेंगे यह शिलाई आस्तर की साइड होन जाए है यह यह लानिंग की साइड कि देखिए फिर में उसको पलट लेंगे और वोल्टी साइड से शिलाई चलाएंगे गले से सुरू करेंगे फ्रेंड्स पुरी पट्टी तक शिलाई कर लेंगे और फिर में कट लगा लेंगे अब इसको यह से पलट लेते हैं अब पट्टी को अच्छी तरह पलट लेंगे और उपर से यह सिलाई चलाएंगे ताकि यह सिलाई बैठ जाए इस तरह से और यहां फिम डाट डालेंगे इस तरह से और यहां फिम डाट डालेंगे का पार्ट है इससे चालेंज लेकि हम डाट डालेंगे तुम्हारे एक पार्ट बन गया है फ्रेंड्स इस तरह से दुसरा पार्ट बना लेंगे बैक का ही आए यह देखिए हमने दुनों पार्ट बना लिया है और इसको इस तरह से नाट बान देंगे तो चलिए हम लोग फ्रंट का पार्ट बनाते हैं यह देखिए इसको भी हमको अस्तर को पलटना है तो सबसे नीची पहले हम कपड़े को सीधा करके रखेंगे फिर लाइनिंग रख और फ्रंस अब हमने पर शिलाए डालेंगे और शिलाए उल्टी साइड से डालने ताकि पर रटने पर सीधा हो जाए कि फ्रंस नेक को कट लेंगे और फिर हर जगह हम कट लगा लेंगे और कट ऐसे लगाना कि शिलाए ने कटने पाए इस तरह से और इसको हम पर रट लेंगे यानि सिध्धा कर लेंगे और फिर उपर से एक शिलाए डालेंगे ताकि शिलाए बैठें कर लेंगे अब बैल्ट को में कमर के साफ से काट लेंगे देखिए मारी कमर अठाइस इंच लेंगे और दो इंच कटिंग का एक काट के निकाल देंगे अब अब हम सारे डाट पी कट करणी साल लगा लेते हैं आई में और डाट को थोड़ासे डार्क कर लेंगे ताकि दूसरे साइट दर जाये जलेकर यह जिए डार्ट को फिर डार्क कर लेते हैं और फ्रेंट सोमकच्छा करके इस पर सिलाई करेंगे यह तीन डाट की बलाओ जेए फ्रेंट में हम बीच में प्लीट डालेंगे और साय डाट को स्टी लेते हैं कि अगर अगर आधि-अधि इंस डालेंगे फ्रेंट सिर्फ हम कमर की डाट अपने चेस्ट और कमर के साफ से डालते हैं जैसे इसकी कमर हो इसमें इतना अच्छा कब बनता है और बीच में हम प्लीट डालेंगे अब फ्रेंट समया पे बिल्ट लगाएंगे अब बिल्ट को हम सेंटर से लेंगे प्लीट इंगे व्रेंगे वह कि व्रेंगे ता ले पी प्लीट कि अपलेंग wurde雷 करेंगे इससे सिलाए देखती नहीं है और बहुत अच्छी फिंजिंग आती है हमको हमेशा बेल्ट बीच से ही सिलना है देखिए यहां पर थोड़ा सा कट लगा लेंगे ताकि यहां पर शिकुड़न ना आए और यहीं से वेल्ट को पलट लेंगे इस तरह से सिलाई अंदर चल जाती है और कपड़ा उधरता भी नहीं है और वहाँ सफाई दिखती है अब वेल्ट के उपर एक सिलाई चला लेंगे ताकि वेल्ट अच्छी तरह से बढ़ जाए कि इतना अच्छा कब बना है कि व्लाउच की फिटिंग बहुत अच्छी आते एक बार बनाके जुरू ट्राई करिएगा अब हम सोल्डर जॉइंट करेंगे पहले सीधी साइड से करते हैं इसको परलट के उल्ड़ी साइड से सिलाई जला लेंगी और जो एक्स्टर कपड़ा दिख रहा है उसको छाण देंगी फ्रांट से हम स्लीप तैयार करेंगे और दिखिमने स्लीप तैयार कर लिए और फ्रांट वाले पार्ट जो गहराई वाला पार्ट होता वो फ्रांट की और सिलाई आते हैं करेंगे और यह सेंटर का निसान लगा के हमें इस फिटिंग लगाते हैं और पहले सब सब्सक्राइब से लाई करेंगे ताकि सारी सिलाईयां अंदर हो जाए और एक्ष्टा कपड़ास को काट लेंगे और किनारे पर पहले एक सिलाई चला लेते हैं अब यह सिंटर से अपनी कमर नाप लेंगे और शेष्ट नाप के निसान लगा के फिटिंग करने सान लगाएंगे और यह सिलाई चला लेंगे और यह सिलाई चला लेंगे इसी तरह सब दूसरे साट भी सिलाई कर लेंगे और देखे फिटिंग किती अच्छी आई है और हम एक लेस लगा लेंगे इस पर जहां से मारा गला वहीं से लगाएंगे फ्रेंड्स बिल्ट को छोड़के जो उमको बादना है आए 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 प्रेंट्स हमने लगा लिए हम नाट को बाँ देंगे इस तरह से नॉट देंगे और बोग की तरह बना लेंगे फ्रेंट्स इस तरह से मारी बलॉज बन गए फ्रेंट्स यह बहुत ही सुन्दर लगती है आपको वीडियो कैसे लिए फ्रेंट्स कमेंट करके जरूर बताएगा और हमाई चैनल को लाइक से और सब्सक्राइब जरूर करेगा थैंक यू फ्रें